සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදියාමි। සුරාමේරය මජ්ජපම්මඩට්ඨාන වේරමණී සික්ඛාපදං සමාදි।
We the people समण संघ। और जब हम ये कहते हैं कि हम भारत के लोग हैं और हम सब एक साथ इकट्ठे हैं तो कंसेप्ट अपने आप क्लियर हो जाता है। कोई डाउट नहीं है इसमें कि हम भारत के लोग हैं और हम एक साथ इकट्ठे हैं और इकट्ठा होना संघ कहलाता है, यूनियन। इसका कंसेप्ट तो बिल्कुल सीधा है और इसमें काम करने का तरीका भी सीधा है। जो जहाँ है वहाँ से जोड़ना शुरू करे। कोई कमांड नहीं मिलने वाली, कोई आके कहने वाला नहीं है आपको। आपको अपने सहज ज्ञान से, अपने पूर्वजों के ज्ञान से, अपने माता-पिता के ज्ञान से, अपने प्राकृतिक ज्ञान से इस बात को जान लेना है कि जो जहाँ है वहाँ जुड़े और जितनी जल्दी बचना है और बच्चों को बचाना है उतनी तेजी जुड़ने में दिखाए और इसको प्रायोरिटी पे ले, इसको प्राथमिकता पे ले। अगर आपने सौ रुपया कमाया और सौ रुपये की सुरक्षा नहीं कर पाए तो आपने जीरो रुपया कमाया, वो तो चला गया। बाबा साहब ने जो आपको सारे अधिकार दिए और वो अधिकार अगर आप बचा के नहीं लाए तो बाबा साहब खत्म हो गए, फिर बाबा साहब नहीं है। क्योंकि जो वो आपके लिए पूरे जीवन में दे के गए आप उसको बचा के नहीं पाए तो ये ठीक ऐसे है कि पूर्वज कोई आपको कोई मकान कोठी बना के दे गया और आप उसको बचा के नहीं पाए, कोई उसे ले गया, कब्जा कर लिया तो वो खत्म हो गया, तो पूर्वज का सब मेहनत खत्म हो गया, तो बाबा साहब का सारा मेहनत खत्म हो चुका है। जब ये हम यहाँ कंसेप्ट बताते हैं, सरल सा कंसेप्ट है, तो ये समझ में आसानी से आ जाता है। और इस कंसेप्ट को इसलिए भी आसानी से समझ में आता है क्योंकि पहले से ही आदमी के दिल में, दिमाग में, खून में, जीन में और पूर्वजों से चलता आ रहा है। अगर ये कोई नया कंसेप्ट होता तो इतनी जल्दी लोगों को या हमें या जिनको हम बता रहे हैं उनको समझ में नहीं आता। हल्का सा इशारा होता है और सीधे सीधे समझ में आ जाता है कि यही वो चीज है जिसको सालों से और वर्षों से हम ढूंढते आ रहे हैं और हमको मिली नहीं। जैसे जैसे समण संघ का काम आगे बढ़ रहा है, लोग समझ रहे हैं और समझा रहे हैं, वैसे वैसे जो तोड़ने वाले लोग हैं, जो तोड़क लोग हैं, या जो हमारे अपने समण संघी लोग हैं जो अनजान हैं, अज्ञानी हैं या बहुत ज्यादा ज्ञानवान हैं, जिनको बहुत ज्यादा ज्ञान हो गया है, बाबा साहब से भी ज्यादा, बुद्ध से भी ज्यादा, पेरियार साहब से भी ज्यादा, वो, वो बड़े मजेदार मजेदार सी चीज लेके आते हैं और हमको उनसे डरना नहीं है।
डट के सामना करना है, क्योंकि हमारे महापुरुषों ने हर बात का जवाब हमको दिया हुआ है। और अगर नीयत अच्छी है और दिल सच्चा है तो घबराना क्या। तो हम आपस में जब बात करते रहते हैं, जितने समर संगी हैं, तो पूछते हैं कि क्या क्या समस्या आ रही है। तो वो समस्याएं बताते हैं कि जो लोग हैं वो इस बात से नाराज हैं कि भाई पैसा लेना क्यों बंद कर रहे हो। अच्छा ठीक है, और क्या समस्या आ रही है? तो समस्या आ रही है तो कई लोगों ने बताया कि कह रहे हैं अरे ये दुश्मन के एजेंट हैं, इन्हें दुश्मन से पैसा मिलता है। चलो ठीक है, ये राजनीति में जाएंगे, ये राजनीति में जाएंगे, तो ऐसा करके हमारे समर संगी बातचीत करते हैं। जाहिर सी बात है जब वो बातचीत करते हैं तो ये सेंटेंस कहने वाला है कि ये राजनीति में जाएंगे, ये सब राजनीति में जाएंगे, ये सब भी राजनीति के लिए हो रहा है, या देख लेना एक ना एक दिन ये सब राजनीति के लिए हो रहा है। तो उनका कोई रिलेटिव होता है, बहुत परम इनका जानकार होता है। जैसे जीजा साले आपस में बैठे हैं, बात कर रहे हैं, समर संघ की बात चली तो जीजा साले की बात कैसे काटे, साला जीजा की बात कैसे काटे, तो वो इंटरनल जिक्र करते हैं, बहुत आत्मीयता के साथ करते हैं, क्योंकि उनका खून का रिश्ता है, उनका रिश्तेदारी है। या दो सगे भाई बात करते हैं, दो सगी बहनें बात करती हैं, या माँ बाप बात करते हैं, बाप बेटा बात करते हैं, या दो दोस्त बात करते हैं, जिनका मतलब आप पूरी तरह से यकीन कर सकते हो, वो इस बात को कहते हैं कि देख लेना ये राजनीति में जाएंगे। तो जो समरसंगी है वो सीधा सीधा उसको मना नहीं कर सकता, क्योंकि उसका रिश्तेदार है, कह रहा है भाई है, भतीजा है, चाचा है, ताता है, कह रहा हाँ जा सकते हैं, हो सकता है भाई, कुछ नहीं पता चलता आजकल, क्या पता किसी के माथे पर तो लिखा नहीं है, ये कोई गारंटी वारंटी तो है नहीं, जा सकते हैं, क्या कह सकते हैं, तुम्हारी बात सच हो सकती है। वो स्ट्रांगली नहीं कह सकता उसको, क्योंकि उसका रिश्तेदार है, और क्यों गारंटी ले। सत्तर साल से जिसने भारतीय बौद्ध महासभा बनाई वो टिकट मांगता रहता है, जिसने आरपीआई बनाई, आरपीआई के टुकड़े किए, वो तो खैर उनका हिस्सा बनता है क्योंकि वो तो राजनीतिक पार्टी है, वो टिकट मांगता रहता है। जिसने सामाजिक संगठन बनाए और कस्में खाई कि हमारा गैर राजनीतिक है, हमारा गैर सामाजिक है, उन्होंने भी राजनीतिक पार्टी बनाई और धम्म की भी काम खोल लिए और भी तरह के खोल लिए। जो लड़के सामाजिक काम करने के लिए आए और जिनको सबने सपोर्ट किया, वो भी टिकट की लाइन में चले गए, वो भी राजनीति में चले गए। जिन लोगों ने पढ़ाई का काम किया, लिखाई का किया, एजुकेशन का काम किया, वो भी टिकट मांगते दिखाई दे रहे हैं। और इन सबके भाषण भी राजनीति में है। और सत्तर साल से जो भी आया, जो भी आया, अल्टीमेटली राजनीति में गया। सरकारी कर्मचारी, सरकारी नेता, जो नेता होते हैं, जो मिनिस्टर होते हैं, उनको बुलाते हैं, उनका स्तुति गायन करते हैं, उनकी वाहवाह करते हैं, उनकी गलत बात ही मानते हैं, उस गलत बात को जस्टिफाई करते हैं।
और जब रिटायरमेंट हो जाता है तो फिर उनकी सेवा में कहते हैं, बाबूजी एक टिकट, हमने देखो तुम्हारा कितना बढ़ाया, कितना ये किया, वो किया। और एक टिकट के लिए वो पूरा जो उनका सरकारी कर्मचारियों का संगठन है उसको गिरवी रखाते हैं, एक टिकट के लिए, और वो उन्हें मिले या ना मिले। तो इसलिए हर व्यक्ति का डाउट करना, हर व्यक्ति का संशय करना ये बहुत अच्छा है। कम से कम सोचना तो शुरू किया, कम से कम चिंतन तो शुरू किया। तो सबसे पहले ये देखें कि राजनीति बुरी चीज है। राजनीति अगर बुरी चीज होती तो बाबा साहब Ambedkar रिपब्लिकन ऑफ पार्टी नहीं बनाते। और उन्होंने तो सारा संविधानी राजनीतिक बेस बनाया है, उसमें राज्यसभा दी है, उसमें विधानसभा दी है, उसमें विधान परिषद दी है, उसमें लोकसभा दी है, उसमें राष्ट्रपति है, वो सारे सारे राजनीतिक पद हैं। और उन्होंने आह्वान भी किया है, वो तो उंगली उठा के कहते हैं राजनीति में जाओ, ये पार्लियामेंट इसको घेर लो, सारे अधिकार यहाँ से बनते हैं। और वो ये कह के भी जाते हैं कि भाई मैं तुम्हें राजनीतिक अधिकारी दे पाया, अब ये तुम्हारा फर्ज बनता है कि राजनीतिक अधिकार से तुम सामाजिक अधिकार और जो आर्थिक अधिकार है उनको प्राप्त कर लो। साफ साफ कह के जाते हैं कि वो कुछ ज्यादा पूरा जो कंप्लीट है वो नहीं संविधान में कर पाए। इशारा है, आप समझदार हैं, समझ गए। तो कई लोगों को लगा कि भाई राजनीति में बाबा साहब ने कहा है, तो उन्होंने बाबा साहब की कोई कोटेशन भी ढूंढ ली, ताला चाबी की, उस ताला चाबी कोटेशन को खूब वो बताते हैं और गाते हैं। तो राजनीति बुरी चीज नहीं है। जो लोग आपको राजनीति में नहीं जाने देना चाहते हैं वो कहते हैं राजनीति बहुत बेकार चीज है, बुरी है, घटिया है। यानी खुद राजनीति में जाएगा और दूसरों कहेगा अरे ये बड़ी पाप की गठरी है, ये बड़े भ्रष्ट लोगों की है, ये फलानी है, ये ढलानी है, बस राजनीति से दूर रहो। राजनीतिक लोग तो सबसे गंदे होते हैं, होते हैं गंदे, इसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि सत्तर साल से जो राजनीतिक लोग बैठे हुए हैं वहां, हमारे तो सारे अधिकार उनके होते सोते गए हैं, तो हम तो कह सकते हैं भाई राजनीतिक लोग गंदे होते हैं, अगर अच्छे होते तो ये अधिकार बढ़ जाते। तो इसलिए राजनीति अच्छी भी है, बाबा साहब कहते हैं, और राजनीति गंदी भी है, क्योंकि राजनीति से परिणाम नहीं आए हमारे, तो लोगों के ऊपर डिपेंड करता है, अच्छा और खराब लोगों के ऊपर है, इस बात को छोड़ देते हैं। मगर जब किसी समण संघी से ये कहता है कि भाई ये भी राजनीति में जाएँगे, तो उससे ये पूछना चाहिए ये कौन राजनीति में जाएँगे, ये कौन है, ये का मतलब क्या है? भाई ये का मतलब अगर वो कह रहा है तो ये जाएँगे, इसका मतलब समण संघ जाएगा, समण संघ ही जाएँगे। तो समण संघ का इतिहास उठा लेते हैं। समण संघ जो पुराना था, क्या वो राजनीति में गया कभी? हम तो उसी पे पैटर्न पे चल रहे हैं, तो देखते हैं कि नहीं, वो राजनीति में नहीं गए कभी भी। तो समण संघ कभी जिंदगी में राजनीति में नहीं जाएगा, वहाँ से सीखा हमने, इसलिए हमने ठोक के बताया, आप ठोक के कह सकते हैं समण संघ राजनीति में नहीं जाएगा।
तो इस बात को देखें, क्या समण संघ ने लोगों को राजा बनने से रोका या राजनीति में जाने से रोका या जो सामूहिक पावर है उसको लेने से रोका? तो हिस्ट्री ये कहती है कि समण संघ ने कभी भी लोगों को रोका नहीं, क्योंकि समण संघ का विचार लोगों को आजाद करता है और राजनीति भी समाज का हिस्सा है, इसलिए समण संघ ने कभी इसके ऊपर बैन नहीं लगाया। तो फिर क्या किया? समण संघ ने एक ओपन पॉलिसी की, जिसको जाना है वो जाए और खुशी से जाए, समण संघ नहीं जाएगा। तो आप ठोक के कह सकते हैं राजनीति में जाने के लिए मनाही नहीं है, बाबा साहब ने भी किया है। कोई समण संघी है, जब तक समण संघ में यहाँ एक्टिव मेंबर रहना चाहे रहे, उसको राजनीति करनी है जाए। जब वो जाएगा तो यहाँ का एक्टिव मेंबर नहीं रहेगा, नॉर्मल रहेगा। तो वो जाए तो लोग कहेंगे कि भाई ये तो समण संघी था और ये राजनीति में चला गया। तो समण संघ उसके पीछे नहीं खड़ा हुआ है। वो ये नहीं कह रहा है कि ये समण संघ का बंदा था इसलिए समण संघ के सारे लोग इस बंदे को देखें, क्योंकि समण संघ समण संघ का फायदा देखता है, व्यक्ति का नहीं देखता। इस बात को अच्छी तरह दिमाग में रख लें। समण संघ कभी एक व्यक्ति के पीछे नहीं जाएगा, क्योंकि समण संघ ये देखता है कि संघ का फायदा कहां पर है। संघ का मतलब है पूरे समाज का, पूरे समुदाय का, पूरे श्रमण लोगों का फायदा कहां है, वहां जाएगा और वही फैसला करेगा। तो इसलिए एक व्यक्ति जाए, दो जाए, तीन जाए, क्या फर्क पड़ता है? यहाँ तो बहुत सारे लोग हैं, चले जाएं। कोई कहे कि जी ये समर संघी वहां आ रहे हैं तो उनका राइट है, मगर समर संघ को छोड़ के जा रहे हैं। कोई व्यक्ति ये कहे कि जी फलाना व्यक्ति समण संघ में समण संघ का फायदा उठा रहा है, तो संघ क्या कर रहा है? अगर संघ का फायदा उठा के एक व्यक्ति ले गया तो संघ कहां रहा? तो संघ में फिर अपनी ताकत कहां पहचानी? वो तो एक व्यक्ति का गुलाम हो गया, तो वो तो संगठन हो गया। इसलिए समण संघ कभी एक व्यक्ति को ना प्रमोट करेगा, ना उसे नेता बनाता है, और ना उसके पीछे जाता है, और ना उसके पीछे खड़ा होता है, और ना ही उसका कहीं प्रचार करता है। संघ तो संघ की बात करता है। इसलिए जितने भी समर संघी हैं वो ठोक के इस बात को कह सकते हैं, गारंटेड कह सकते हैं, साथ कह सकते हैं, और वो इस बात को ऐसे कहें कि हम कभी भी राजनीति में नहीं जाएंगे। हम का मतलब समर संघ। और वो ये कह सकते हैं कि अगर इंडिविजुअल व्यक्ति को जाना हो तो एक व्यक्ति, दो व्यक्ति, चार व्यक्ति जा सकते हैं। तो क्या ले जाएगा समर संघ से? संगठनों में जितने सरकारी कर्मचारी के संगठन हैं, या जितने धर्म के संगठन हैं, या जितने राजनीति के संगठन हैं, या जितने लड़कों ने बनाए, या जितने सरकारी कर्मचारियों के या जो भी संगठन हैं, वो सारे के सारे संगठन एक व्यक्ति के ऊपर डिपेंड होते हैं, जिसको प्रधान बोलते हैं।
और वो जो प्रधान होता है, वो अपना नाम चमकाता है। उसका नाम जाता है, उसका फ़ोटो जाता है, वो अध्यक्ष होता है, वो अध्यक्षता करता है, वो हर मीटिंग की अध्यक्षता करेगा। वो बीच की कुर्सी बैठेगा, वो तानाशाही हो जाएगा, वो बिना अपनी जो उसकी कैबिनेट है, यानी जिसको वो अपना कार्य समिति बोलता है या जिसको कार्यकारिणी बोलता है, बिना उसके पूछे कोई भी निर्णय ले ले लेगा, कहीं कुछ भी बोल देगा, बस जो उसने कह दिया वो नियम बन गया। तो ऐसा व्यक्ति जब जंप करके जाता है तो संगठन तो खत्म होता ही होता है, साथ में वो संगठन की सारी ताकत भी ले जाता है, क्योंकि संगठन का नाम उसके ऊपर चलता है। दरअसल वो संगठन नहीं होता, वो नाम ही हो जाता है, यानी व्यक्ति का नाम ही संगठन है। व्यक्ति मर गया तो संगठन खत्म, व्यक्ति किसी दूसरी पार्टी में चला गया तो संगठन खत्म, व्यक्ति कहीं जंप करके चला गया तो संगठन खत्म। तो ये संगठनों की हालत होती है। संघ में व्यक्ति जाए जिसको जहाँ जाना है, जो व्यक्ति जाना चाहता है, जितने व्यक्ति जाने चाहते हैं जाओ, कोई दिक्कत नहीं है, संघ नहीं खत्म होता, क्योंकि व्यक्ति जा रहा है, उसके पास कोई पद पोस्ट तो है नहीं, तो उससे संघ पे क्या फ़र्क पड़ने वाला है। एक एक्टिव मेंबर का फ़र्क पड़ेगा। हमारा एक सक्रिय कार्यकर्ता कम हो गया तो और आ जाएँगे। यहाँ तो आते जाओ जाते जाओ आते जाओ जाते जाओ, लोग मरते भी हैं जीते भी हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। संघ तो पूरी दुनिया में चलता है। बुद्ध ने जो बनाया संघ का सिस्टम पूरी दुनिया अडॉप्ट करती है, और बाकी लोगों ने भी संघ castsystem लिया हुआ है, उस सारे चलते हैं, और कोई राजनीति में नहीं जाता उनमें। इसलिए आप ठोक के कहो इस बात को कि संघ राजनीति में नहीं जाएगा, मगर किसी व्यक्ति को कभी रोकता भी नहीं है। आजादी है, क्योंकि अगर आप इसमें बाउंडेशन लगा दो कि संघ में से कोई व्यक्ति राजनीति में नहीं जाएगा, तो राजनीति भी समण लोग ही तो करते हैं, फिर तो राजनीति खुली हो जाएगी। बाबा साहब ने कहा राजनीति में जाओ तो बाबा साहब की बात कैसे मानोगे, और फिर बम्मण लोगों से राजनीति में लड़ेगा कौन? सारे समण अगर राजनीति में नहीं जाएँगे तो फिर तो गद्दी आपकी वैसी चली जाएगी फ्री में, तो वो नहीं जानी चाहिए। मगर समण संघ भी बचना चाहिए। अगर समण संघ के अंदर राजनीति आ गई तो समण संघ तो राजनीतिक पार्टी हो जाएगा, और राजनीतिक पार्टी की एक उम्र होती है। हर एक राजनीतिक पार्टी की 10 साल, 20 साल, 30 साल एक उम्र होती है। शुरू में वो बच्चा होती है पार्टी, फिर वो जवान होती है, उसके ज्यादा मेंबर आते हैं, फिर वो पार्टी बूढ़ी हो जाती है। दुनिया की सारी राजनीतिक पार्टियाँ बच्चा होती हैं, जवान होती हैं, बूढ़ी होती हैं, कोई 5 साल में, कोई 10 साल में, कोई 20 साल में, कोई 50 साल में, फिर वो नई पार्टी बनाते हैं, फिर वो ऐसी बढ़ती हैं, फिर मगर संघ हमेशा जवान रहता है। संघ ना कभी बच्चा है और ना कभी बूढ़ा होता है, इसकी जवानी हमेशा बरकरार रहती है, क्योंकि संघ में लोग आते हैं, जाते हैं, चले जाते हैं, संघ कहीं नहीं जाता। ये घर है, ये हमारा परमानेंट घर है। जैसे कोई व्यक्ति गाँव में रहता है तो उसका जब एड्रेस लिखा जाता है तो उससे कहते हैं बता भी तेरा परमानेंट एड्रेस क्या है, और जो शहर में रह रहा है तेरा टेम्परेरी एड्रेस क्या है।
तो टेम्परेरी एड्रेस वो बता देता है और परमानेंट एड्रेस उसका गाँव का ही रहता है। तो शहर से कभी अगर लॉकडाउन भी हो जाए, शहर वाले कभी अगर दो महीने के लिए कोरोना में लॉकडाउन भी कर दें और गाड़ी भी बंद हो जाए तो अपना सामान उठा के पैदल अपने परमानेंट एड्रेस पे चला जाता है। वो उसका घर है, वहाँ रोटी खा लेगा, वहाँ रह लेगा। ठीक वैसे ही समण संघ सबका घर है। अभी दो महीने बाद बहुत सारे लोग पिट छित के आएँगे, मान नहीं रहे हैं। चार आदमी है और चालीस पार्टी बना रखी है और वोट सोलह परसेंट है और उम्मीद कर रहे हैं कि वो सारी सत्ता अपने कैसे कर लोगे भाई? चार आदमी चालीस पार्टी बनाओगे, लोग किसको चूज़ करेंगे, किसको नहीं करेंगे? तो अभी पिटेंगे, छितेंगे, भागेंगे, दौड़ेंगे, बीस आदमी एक एरिया से खड़े होंगे, एक ही तो जीतेगा। और जो जीतेगा उसका पता नहीं क्या होगा, क्या नहीं होगा। तो बाकी जो उनचास लोग हैं वो क्या करेंगे? वो अपने घर में आएँगे। तो ये उनका घर है, ये घर तैयार हो चुका है। पहले से बहुत बड़ा बड़ा ये घर था। अभी हमारे जैसे और आपके जैसे साधारण लोग हैं, उन्होंने इसको झाड़ पोंछ के, इसमें कलाई पुताई करा के, इसमें दरवाजे वरवाजे ठीक करा के, लाइट वाइट लगवा के इसको फिट कर दिया है। आओ भाई आ जाओ, घर आ जाओ। अब घर आ गया है, परमानेंट घर आ गया है, दिक्कत की बात नहीं है। जो काम जिसको करना है करे। इसलिए राजनीति की बात के ऊपर समण संघ हमेशा दो बात कहता है। भाई सारे जितने समण लोग हैं, जितनी पार्टी बना रखी है, इन सबको बंद करो और एक पार्टी बना के आओ। हम ये नहीं कहते कि समण संघ जो कहेगा वो पार्टी में, भाई आप खुद डिसाइड करो, एक पार्टी बना के आओ। और फिर समण संघ ये कहता है कि तुम बार बार कहते हो कि ईवीएम ईवीएम ईवीएम, तो भाई बैलेट पेपर लेके आना। और अगर भाई तुम राजनीतिक पार्टी होते हुए इलेक्शन कमीशन से एक छोटी सी बात नहीं बनवा सकते, तो कैसे राजनीतिक अधिकार बचाओगे हमारे और अपने? क्या गारंटी है? एक छोटा काम हुआ नहीं, बड़े बड़े काम कैसे करोगे? ये दोनों ही जो कंडीशन है वो टफ है। समर संघ की दोनों टफ है। अगर ये दोनों पूरी हो जाती हैं तो आपका किला जो राजनीतिक वाला है वो तो वैसे लोग फतेह कर लेंगे, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। मगर समर संघ वहीं रहेगा। इसलिए समर संघ के सारे ऑप्शन खुले हुए हैं। तो समण संघ को खत्म करने के भी कुछ चिन्ह है। पहले समण संघ कैसे खत्म हुआ उसको भी सीख लें, क्योंकि हम समण संघ दोबारा से झाड़ पहुँच कर ठीक किया है, तो इस बात को चेक कर लें कि समण संघ को जब खत्म करेंगे तो उसका सिम्टम्स और उसके साइन क्या है, उसके चिन्ह क्या है, कैसे पहचानोगे कि समण संघ खत्म किया जा रहा है। आँख खोल के रखोगे, विजिलेंट रहोगे तो पहचान जाओगे, और पहचान जाओगे तो बचा लोगे। अगर समण संघ के ग्रुप बनने शुरू हो जाए और टुकड़े हो जाए और इंडिपेंडेंट होने शुरू हो जाए, यानी कि जैसे समण संघ के घटक बन रहे हैं, अभी घटक बन रहे हैं क्योंकि काम बढ़ रहा है, और इन घटकों में अगर इंडिपेंडेंसी आ जाए और ये कहें जी हम तो अलग काम करेंगे, हमारा तो अलग चलेगा, तो ये ग्रुप बन जाएँगे। तो समझ लेना कि संघ अब टूटने लगा है, क्योंकि काम बढ़ रहा है, घटक बन रहे हैं, तो घटक इंडिपेंडेंट नहीं होते, घटक संघ के अंदर रहते हैं, उनके काम का कुछ हिस्सा इंडिपेंडेंट रहता है ताकि वो आसानी से काम करें। जैसे जवान लड़का है, घर के अंदर है, रहेगा तो घर के अंदर ही, पर काम तो वो जवानी वाले करेगा ना। अब जो बूढ़ा आदमी है वो रहेगा घर के अंदर तो काम तो बुढ़ापे के हिसाब से करेगा। अब बूढ़े आदमी को कहो जवान के हिसाब से काम कर ले, जवान को बूढ़े के हिसाब से कैसे पॉसिबल है? इसलिए सब घटक संघों का अलग अलग काम है, मगर रहेंगे तो घर में। तो अगर वो इंडिपेंडेंट उनकी इच्छा जाग जाए कि हम तो अलग काम करेंगे तो समझ लेना कि संघ टूटना शुरू हो गया, संघ घात शुरू हो गया। ये पहला साइन है। दूसरा चिन्ह क्या है? दूसरा चिन्ह यह है कि अगर संघ में नेता पैदा हो जाए, संघ में एक व्यक्ति की बात आँख बंद करके माननी शुरू हो जाए, संघ में सवाल जवाब बंद हो जाएँ और जो एक व्यक्ति ने कह दिया वो फाइनल है, तो समझ लेना कि संघ में गुलामी की तरफ़ बढ़ना शुरू हो गया और संघ संगठन में तब्दील होना शुरू हो गया। ये ध्यान रखना कि संघ संघ के अंदर एक व्यक्ति की अगर चल रही है और सब उसके पीछे चल रहे हैं, चाहे तो वो नकारा है, चाहे तो वो निकम्मे है, चाहे तो वो आदमी दबंग है, चाहे तो वो टैक्टिसफुल है, चाहे वो कैसा भी हो सकता है, अगर एक ही आदमी चल रही है और कहीं गलत बात चल रही है उसकी, तो फिर संघ गया आपका, फिर तो वो संगठन बन गया। क्योंकि संगठनों में एक व्यक्ति की बात चलती है और वो कुछ भी बोल देता है, जो बोल देता है चल जाती है। आजकल आप देख रहे होगे कैसे चल रहा है, एक व्यक्ति बोलता है और चल जाता है, तो वो जो व्यक्ति है गलत बोले सही बोले, तो इसका मतलब वो संगठन में बदल गया है। अगर संघ पैसा लेना शुरू कर दे, पर्ची काटना शुरू कर दे, चंदे का धंधा शुरू कर दे और संघ ये कहे बार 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 पैसे चाहिए पैसे चाहिए, बिना पैसे कोई काम होता है, आजादी ऐसा नहीं मिलती है, आजादी के लिए खर्च करना पड़ता है और तुम कमाते हो, तुम्हें बाबा साहब का आरक्षण है, फलाना है, तुमने ये लिया, तुम कुछ नहीं कर सकते, तो पैसे दो पैसे दो पैसे दो। किसी भी तरीके से अगर संघ नाजायज पैसा कलेक्ट करता है या जायज पर्ची काटता है या पब्लिक से पैसा लेता है, तो समझ लेना कि संगठन बन गया। ये काम संगठनों का है, संघ का काम नहीं होता पैसा लेने का। संघ तो व्यक्ति इकट्ठे करता है, व्यक्ति काम अपने आप करते हैं, वहाँ कोई लेन देन होता नहीं। अगर आपको लगे कि अब एक साथ नहीं बैठते, अलग अलग बैठते हैं, कुछ लोग अलग बैठ गए और कुछ लोग अलग बैठ गए, जिसको मंच बोलते हैं, तो समझ लेना कि अब ये संघ नहीं है। क्योंकि संघ में अगर अलग अलग बैठना शुरू हो गए, कुछ कमरों में चले गए, कुछ मंच पे बैठ गए, कुछ पीछे बैठे, कुछ आगे बैठ गए, या कुछ लोगों के लिए सीट को रिजर्व कर दिया, यहाँ ये फलाने बैठेंगे, ये हमारे फलाने बैठेंगे, ये हमारे विशिष्ट अतिथि, ये हमारे मुख्य अतिथि, ये हमारे फलाने अतिथि, तो समझ लेना कि वो संगठन हो गया, संघ खत्म हो रहा है। अगर कभी ऐसा साइन दिखाई दे कि किसी के लिए स्पेशल प्रिविलेज है या अलग स्पेशल स्थान है या रिजर्व किया हुआ है, तो उसका डट के विरोध करना है, क्योंकि संघ को खत्म नहीं करना है। कहीं ये लगे कि अब संघ के सामूहिक निर्णय मतदान से नहीं हो रहे हैं, मत से नहीं हो रहे हैं, और निर्णय कहाँ हो जाते हैं इसका पता नहीं चलता और संघ में बात आती नहीं है, तो समझ लेना कि ये संगठन बन गया। क्योंकि संगठनों के निर्णय कहाँ होते हैं, कौन करता है, इसके तो खुद के जो कार्यकर्ता सीक्रेट वाले होते हैं उनको भी नहीं पता चलता कि कहाँ क्या किसने कर दिया।
संघ में सीधे तौर से कभी भी संघ राजनीति में नहीं जाता, संगठन सारे जाते हैं सीधे रूप से, ये पहचान है। इसलिए संघ कभी अगर सीधे रूप से राजनीति में जाए तो समझ लेना कि संघ खत्म हो रहा है या हो चुका है। संघ में अगर बराबरी खत्म हो जाए और गैर, गैर बराबरी आ जाए, मतलब स्टेटस की बात होने लगे, नौकरी की बात होने लगे, एज की बात होने लगे, कोई किसी भी बात को लेकर धमकाने लगे या बुद्धिमत्ता की बात होने लगे या दबाने लगे, तो समझ लेना कि संगठन में, संघ के अंदर संगठन के जो अवगुण हैं वो आने शुरू हो गए, क्योंकि संगठनों में धमकाया जाता है। एक आदमी दूसरे को बुरी तरह से धमकाता है, छोटा बड़े को धमकाता है, गरीब अमीर को धमकाता है, अमीर गरीब को धमकाता है, उनमें ये झगड़े लगातार चलते रहते हैं। इसका मतलब आपको पहचान हो जाएगी क्या है। संघ के अंदर कभी जाति का, पंथ का संगठन या घटक नहीं बन सकता, कभी नहीं बन सकता। जाति का नहीं बनेगा, वर्ण का नहीं बनेगा, मत का नहीं बनेगा, रिलीजन का नहीं बनेगा, धर्म का नहीं बनेगा, गॉड के किसी स्ट्रक्चर का नहीं बनेगा। ये कभी नहीं होते संघ के अंदर, क्योंकि संघ सभी लोगों को समाहित करता है। अगर कोई व्यक्ति जाति पर गर्व करने लगे, जाति की बात करने लगे, जाति के इकट्ठे कर ले लोग, जाति का संगठन बना ले, वर्ण का बना ले, या किसी मत का बना ले, या पंथ का बना ले, या लोगों को ये कहे कि तेरा धर्म ये, मेरा ये, मेरा ये, मेरा ये, तो वो संघ घात है। इसका मतलब वो संगठन जा रहा है, क्योंकि संगठन जितने भी बने हुए हैं, मतों के हजारों बने हुए हैं, धर्मों के हजारों बने हुए हैं, पंथ के हजारों बने हुए हैं, जातियों के तो हजारों लाखों बने हुए हैं, वो संगठन बनते हैं। संघ में ये चीज नहीं चलती, संघ में इसका जिक्र भी नहीं हो सकता। अगर कोई इसका जिक्र भी करता है तो समझ लेना कि हम संगठन की तरफ जा रहे हैं। संघ के अंदर कार्य की प्रधानता होती है, यानी संघ में सिर्फ एक चीज है जो प्रधान है, जो प्रमुख है, कम है, यानी कर्म है, वर्क है। यहाँ वर्क ही वर्शिप है। अगर आपको लगे कि संघ में काम की बजाय चमचागिरी और चापलूसी आरंभ हो गई, तो समझ लेना कि संगठन बन रहा है, संगठन बनता जा रहा है। क्योंकि जब आप किसी के काम का या किसी व्यक्ति का या किसी के नाम का खामे का चापलूसी करो और काम ना करो, तो संगठनों में वही चलता है। संगठनों में काम नहीं होता, वहां तो चमचागिरी और चापलूसी चलती है। ये मरेगा तो हमें सीट मिल जाएगी, इसकी चापलूसी करेंगे तो जनरल सेक्रेटरी बना देगा, इसकी चापलूसी करेंगे तो मंत्री बना देगा, या कहीं किसी मेंबर बना देगा, या कहीं कोई हाउस में कुछ फिट कर देगा। ये चलता है। संघ में ये नहीं चलता। संघ में कैसा भी व्यक्ति है, अगर वो काम करेगा, संघ उसको पहचान लेता है और देर नहीं लगती। यहाँ जो काम करेगा वो सबकी निगाह में आ जाता है। इसका उदाहरण मैं आपको बता देता हूं।
ये योगेंद्र कुमार सर हैं यहाँ, ये आज की डेट में बहुत काम कर रहे हैं। उससे पहले प्रकाश सिंह सर काम कर रहे थे, ये दिन रात लगे रहते, सुबह पाँच बजे से लेकर शाम तक लगे रहते हैं। आप इनको पोर्टल पर देखते हो, ये काम करना बंद कर दें, बात खत्म हो गई, कोई और आ जाएगा काम करने के लिए। मैं काम करना बंद कर दूँगा, बात खत्म हो गई, कोई और आ जाएगा। तो यहाँ व्यक्ति की प्रधानता नहीं है, यह काम की प्रधानता है। काम जो करेगा वो आपको दिखाई देगा, उसका काम दिखाई देगा। काम नहीं करोगे वो बंदा ही गायब हो जाएगा। यहाँ से बहुत सारे बंदे गायब हो चुके हैं, जिनको काम दिए उनसे काम नहीं हुए, उन्होंने अल्ले बल्ले गाए और चले गए और ब्लेम लगा के चले गए। तो पहली और आखिरी जो प्रमुख है, प्रमुखता है और जो प्रधानता है वो यहाँ काम की है। इसलिए काम पे ध्यान दीजिए, बाकी चीजें बेकार हैं। अगर आप काम पे ध्यान नहीं देते हैं, चापलूसी पे या बाकी चीजों पे ध्यान देते हैं, सोसेबाजी पे ध्यान देते हैं, तो वो संगठन में चलता है, यहाँ नहीं चलता। अच्छा, संघ का आप कहीं भी ढूंढ लो, कितना भी गहरा खोद लो, मालिक नहीं मिलेगा। तो हमेशा पता करते रहिए कि संघ का कोई मालिक है क्या। अगर संघ में कोई मालिक मिल जाए तो इसका मतलब ये संगठन बन गया है। तो आप कहीं तक चले जाइए, संघ में आपको मालिक नहीं मिलेगा। हाँ, संगठन का मालिक आपको बीच की कुर्सी पे बैठा हुआ मिलेगा, क्योंकि जब भी संगठन बनता है पहले वो रजिस्टर्ड होता है, और रजिस्टर्ड का मतलब है भाई मेरे नाम रजिस्ट्री है संगठन की, इसका मालिक मैं हूँ, रजिस्ट्रार के यहाँ मेरी लगी हुई है एफिडेविट, वहां लिखा हुआ है कि मेरे घर का पता है और मैं इसका मालिक हूँ, और खाता मेरे नाम से है और मेरे बाप के नाम से है और मेरे भाई के नाम से है, और तुम चुपचाप पैसे देते जाओ भाई और हिसाब ले लेने की जरूरत नहीं है। तो संघ में कभी, क्योंकि संघ में कभी किसी कोई मालिक रहा ही नहीं आज तक। संघ का मालिक तो संघ ही होता है, यानी आप अगर समण संघी हो तो आप इसके मालिक हो, और जितने समण संघी हैं वो सारे इसके मालिक हैं। दो चार मालिक भाग जाओ, दो चार मालिक बिक जाओ, दो चार मालिकों को अगर टीबी वायरस हो भी जाए, लुढ़क जाए या मन बदल जाए तो फर्क नहीं पड़ता। यहाँ मालिकों की संख्या लाखों और हजारों करोड़ों में है, क्योंकि समण संघ में पैदाइशी हक होता है हर व्यक्ति का, हर व्यक्ति इसका जन्मजात मालिक होता है। जो इसको पहचान लेता है, जो इसमें काम करेगा वो एक्टिव मेंबर है, एक्टिव मालिक है, और जो इसको नहीं पहचानता वो इनएक्टिव मालिक है। जब चाहे जब काम करे अपना मालिकाना हक इसमें लेगा। और क्या मालिकाना हक है? भाई काम करोगे तो मालिकाना हक है, या तो काम ही मालिकाना हक है, तो काम करना है। तो समण संघ का कोई मालिक नहीं है। तो समण संघ हमेशा जितने लोग हैं वो खुले में बात करेंगे, वो बंद कमरे में बात नहीं करते, वो खुले में बात करते हैं, ओपन बात करते हैं। तो जो बंद कमरों में बात होती है वो संगठनों की होती है, वो गुप्त मंत्रणा होती है, कमरे में बंद हो जाते हैं और वहां चार पांच लोग कुकू पे पे कुकू पे पे करते हैं और वहां से कुछ निकाल के लाते हैं और वो कहते हैं भाई ये ये फाइनल हो गया और ये हो गया, लोगों को पता नहीं है, बाकी कहते हैं आज ठीक है ठीक है। अगर ऐसा होना शुरू हो जाए, बंद कमरे में डिसीजन होने शुरू हो जाए, हाउस में डिसीजन ना हो, तो समझ लेना कि अब ये संगठन बन गया है और इससे निपट लेना अच्छी तरह से।
तो यहाँ जितने भी निर्णय होते हैं वो सामूहिक होते हैं। अगर निर्णय सामूहिक ना हो और निर्णय दो चार पाँच लोग करें तो इसका मतलब ये संगठन बन गया, ये संघ नहीं है, ये पहचान है आपको। ये आपको संघ की पहचान जो जीवन भर आपको काम आएँगी, आपको ये पहचानने में काम आएँगी कौन सा संगठन है और कौन सा संघ है। तो संघ के अंदर एक खास बात होती है। आपने देखा होगा बुद्ध से लेके बाबा साहब से लेके जिन लोगों ने भी समण संघ का बात कही है, वो कभी भी विरोध पे काम नहीं करते। मतलब किसी को गाली नहीं बकेंगे, किसी को विरोध में नहीं ले लेके आएँगे, वो अपना काम करते हैं, वो अपने वेलफेयर के लिए काम करते हैं। वो जैसे आपने देखा होगा कि आजकल जितने भी लोग हैं वो विरोध कर करके, दुश्मन दुश्मन करके, दुश्मन दुश्मन कर करके और खामे का हमको दुश्मन बनाते रहते हैं। मगर समण संघ में ना दुश्मन की बात की जाती, ना उसका जिक्र किया जाता। यहाँ दोस्तों की बात की जाती है और अपने लोगों की बात की जाती है, उन्हीं का जिक्र होता है और उन्हीं का काम होता है। तो अगर कोई दुश्मन दुश्मन करे और खुद का काम ना करे और दोस्तों को ना ढूंढे तो वो संगठन में होता है, वो संघ में नहीं होता। और सबसे आखिरी और इंपॉर्टेंट बात, अगर आपको कोई संघ में पद दे दे, आपको प्रतिष्ठा दे दे, आपको मान्यता दे दे, इसका मतलब वो संघ नहीं है, संगठन है। संघ के अंदर ना तो पद है, ना प्रतिष्ठा है, ना ही कोई पोजीशन है, ना ही मान है, ना ही सम्मान है। यहाँ सिर्फ सबको सर कह के बोला जाता है और महिलाओं को बहन जी कह के बोला जाता है। और समण संघ के अंदर कोई किसी का, संघ के अंदर कोई किसी का खाता नहीं। संगठन में तो पैसे इकट्ठे होते हैं, संगठन वाले खर्च कर लेते हैं, वो संगठन की पहचान है। मगर संघ में यहाँ कोई खाता नहीं है, इसलिए पैसा नहीं इकट्ठा होता, तो इसलिए कोई किसी का खाता नहीं, तो रोटी भी अपनी लेके आते हैं, वाहन में भी अपने आते हैं, या पैसा देते हैं, या किसी शहर में भी जाते हैं तो अपना देंगे। तो यहाँ कहीं किसी को, जैसे आजकल चल रहा है कि पेड वर्कर चल रहे हैं, यहाँ कोई पेड वर्कर नहीं है। संघ में कभी कोई पेड वर्कर नहीं होता। संघ में तो सब काम करते हैं, क्योंकि संघ में संख्या लाखों में होती है, करोड़ों में होती है। तो इसलिए संघ की ये छोटी छोटी मोटी मोटी पहचान है। अगर कभी आपको लगे कि समण संघ इसमें से कहीं हिल रहा है, कोई बात हो रही है, तो जहाँ पोर्टल पे हो वहीं अपना बटन दबा के और वहीं बोल देना। उसका फायदा ये होगा कि जो व्यक्ति इसको करेगा वो सावधान हो जाएगा, तो ठीक कर लेगा अपने आप को, तो वो करप्ट होने से, भ्रष्ट होने से बच जाएगा। तो समण संघ को थोड़ा क्षति होने से बच जाएगी। कभी दिखाई दे कि ये नियम टूट रहा है तो लिख देना, बोल देना, वीडियो बना देना, चिल्ला पड़ना, यहाँ बता देना, जागते रहना, बताते रहना, क्योंकि जो घर में जागते रहते हैं उनके घर सुरक्षित रहते हैं, और जो सो जाते हैं वो हमारी तरह गुलाम बन जाते हैं, जैसे हम बन गए। अगर हमारे जितने लोग हैं वो ना सोए होते तो आज हमें ये कवायद नहीं करनी पड़ती। आज हमें तीन सौ चौंतीस लोगों में से कुछ आराम से कहीं बैठ के सो रहे होते, कहीं किसी होटल में खाना खा रहे होते, कुछ विदेश में घूमने चले गए होते। ये जो संघर्ष करना पड़ता है, हम अपनी मौज मस्ती की जिंदगी का पूरा हिस्सा इसमें लगाते हैं, सिर्फ इसलिए लगाते हैं क्योंकि हमारे कुछ लोग सो गए हैं।
और एक नालायकी हमारी है कि हमने उनके ऊपर भरोसा किया। तो हमें अब अपने आप पर भरोसा करना है, अत्यदीपो भव बनना है। तो हमें कुछ दिन के लिए नेता, प्रधान, संगठन के जो लोग हैं उनको फ्री छोड़ दो, उनसे, उन पर कोई भरोसा मत करो और अपना काम करके हमें खुद इकट्ठे होना है। उनको ये कहना है कि भाई तुम सब इकट्ठे हो जाओ और जब तक तुम इकट्ठे नहीं होते हो हम इकट्ठे हो जाते हैं। तो जितनी जल्दी आपको अपने खुशहाली के दिन चाहिए, अपने अच्छे दिन चाहिए, उतनी तेजी से आपको इकट्ठा होना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ काम की प्रधानता है। आप ये सोचो कि हमने सुन लिया, हमने जान लिया और बात बन गई, तो भाई सुनने से और जानने से अगर बात बनती तो सभी सुनाते हैं, सभी बताते हैं, उससे बात नहीं बनती। सुनाने में बताने में तो कहीं कोई कसर है नहीं, बस कसर जो है वो है काम करने में। तो सबको काम करना पड़ेगा, तो काम से घबराइए मत। संघ में काम का बंटवारा होता है। संघ में इंडिविजुअल काम करने की, अकेले काम करने की जो प्रवृत्ति है उसको अच्छा नहीं माना जाता, क्योंकि एकल व्यक्ति काम करता है तो थक जाता है। एकल व्यक्ति काम करेगा तो बहुत तेजी से काम करेगा, फिर डाउन हो जाएगा, तो काम रुक जाता है। ये सतत प्रक्रिया है। मतलब संघ जो काम करता है वो लगातार लगातार काम करता है। संघ ऐसे काम नहीं करता बहुत तेजी से हम दौड़े और एक किलोमीटर भाग के पहले पहुंच गए और फिर वहां बैठ के दो घंटे के लिए सुस्ता रहे। इससे बेहतर यह है कि आधा घंटे में उसको दूरी को धीरे धीरे करके पार कर लें, तो हम दो घंटे में चार किलोमीटर चले जाएंगे और तेज दौड़ने वाला दो घंटे में एक किलोमीटर जाएगा। तो हम लगातार चलते रहेंगे, अपना काम करते रहेंगे। इसलिए संघ ये कहता है कि आपको बहुत ज्यादा टाइम और बहुत ज्यादा रिसोर्सेज देने की आवश्यकता नहीं है। जितना बाबा साहब ने कहा है उतना ही दो आप। कितना कहा है? पांच परसेंट टाइम और पांच परसेंट रिसोर्सेज। रिसोर्सेज में क्या देना है? जो आपके पास है, मोबाइल फोन है तो उसका पांच परसेंट इस्तेमाल करके समाज को जोड़ो। अगर आपके पास में कार है तो समाज को पांच परसेंट उस कार को चलाओ समाज के लिए, समाज के पास जाओ, जाके कहो जुड़ना है जोड़ना है। आपके पास एजुकेशन है तो उसे समाज को दो ताकि समाज एजुकेशन हासिल कर सके। आपके पास में कुछ एक्स्ट्रा चीज है तो समाज को पांच परसेंट उसमें से दो ताकि वो समाज के काम आ सके। समाज को जोड़ने के लिए अपने दिन का एक घंटा बीस मिनट, एक घंटा सोलह मिनट, पंद्रह मिनट लगाओ जो पांच परसेंट बैठती हैं। उनको फोन करो, उनकी पोस्ट बनाओ, उनको मोबाइल करो, मीटिंग में आओ, जोड़ो जोड़ो जुड़ो जोड़ो जुड़ो जोड़ो। यहाँ कई बार बताया है और बहुत सारी वीडियो भी हैं, जुड़ने और जोड़ने का एक भी नुकसान नहीं है और जुड़ने और जोड़ने के सारे फायदे हैं। हम इसीलिए आज तक बचे रहे कि हमारे बुजुर्गों ने हमको जोड़ के रखा, चाहे भले ही मरे हुए जानवर का मांस खा के रखा, चाहे भले ही गालियां खा के रखा, चाहे भले ही उनके तन पे कपड़े नहीं थे, पर उन्होंने हमको जीवित रखा और यहां तक जीवित रखा है कि हम आज यहाँ तीन सौ उनतीस लोग बैठे हैं। तो हमारी ड्यूटी है कि हम अपने बच्चों को जीवित रखें। बाबा साहब के आशीर्वाद से, कृपा से आज हम इस लायक हैं और उन अपने बुजुर्गों से तो बहुत अच्छे लायक हैं, बहुत अच्छे जानकार हैं, बहुत अच्छे शरीर में हेल्दी हो गए हैं, बुद्धि में हेल्दी हो गए हैं, सब चीज हमें समझ में आ गई है। और अब तो हमारे पास में हमारा पुराना एजुकेशन जो समण संकीय जोड़ने और जोड़ने का तरीका वो भी आ गया है।
अगर इसके बाद भी अगर हम कामयाब नहीं होते हैं तो हमारे पास कोई बहाना नहीं है, फिर तो हमारे बच्चे जाने ही जाने हैं, उन्हें कोई नहीं रोक पाएगा। इसलिए अपने बच्चों की खातिर, अपने बच्चों को बचाने की खातिर और जो पूर्वजों ने हमको बचाया है उस समृद्धि को आगे बढ़ाने की खातिर हमको तेजी से जुड़ना चाहिए, जोड़ना चाहिए। और जब हम जुड़ जाएंगे तो क्या करेंगे, ये प्रश्न आता है। तो हम जब जुड़ जाएंगे तो जो व्यक्ति जो चाहेगा वो कर लेगा, और जिसको जो अच्छा लगता है वो करे। जिसको एजुकेशन फील्ड में जाना है वो एजुकेशन में खूब काम करे, क्योंकि संघ साथ होगा। जिसको राजनीति में जाना है वो जाए, संघ में जाने की छूट है वो जाए। जब संघ में यहाँ करोड़ों लोग होंगे तो जाहिर सी बात है, कहने की जरूरत नहीं है कि संघ से कोई जाएगा तो वो कोई दुश्मन तो होगा नहीं, अंडरस्टूड है। तो संघ में जो बिजनेस करना चाहे वो करे, इतने सारे करोड़ों लोग होंगे तो उसके वैसे ही ग्राहक बन जाएंगे। तो संघ में कोई आदमी अगर ये कहे कि मैं बहुत ज्यादा सरकारी नौकरियां चाहता हूं तो सरकार नौकरी भी देगी, क्योंकि संघ आपके साथ है। तो प्राइवेट में आपको आरक्षण चाहिए, सेक्टर में चाहिए तो वो मिलेगा। कोई ये कहे मैं अपनी इंडस्ट्री खोलना चाहता हूं तो संघ साथ है। अगर ये संघ मिलके सौ सौ रुपए भी इकट्ठे करके देगा तो भी अरबों रुपए हो जाते हैं, तो इंडस्ट्री खुल जाती है। संघ अगर होता है तो कुछ भी काम कर सकता है, सोचने की आवश्यकता नहीं है, हर काम कर सकता है। और अगर संघ नहीं होगा तो आप हश्र देख रहे हैं हमारा, सत्तर साल में हम कहां से कहां तक आ गए। बस दस साल और है, दस साल के बाद तो हम ये कहने लायक नहीं रहेंगे, जोड़ो और जोड़ो, ये कहने की आवाज नहीं रहेगी, हम लगभग खत्म हो जाएंगे। इसलिए समय हमारे पास कम है, जिद्द है जुड़ने की, जितनी जल्दी जुड़ेंगे उतनी जल्दी जीतेंगे। जहां जहां जुड़े हैं वहां वहां जीते हैं, जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। बार बार बताया जाता है, हर बार बताएंगे, हर बार बताएंगे, जुड़ना ही पड़ेगा, जीतना ही पड़ेगा। इसको आप मजबूरी समझ लें कि भाई हमको मजबूरी में जीतना पड़ेगा, तो भाई मजबूरी वाला काम ही करेंगे, हम तो जीतेंगे चाहे कुछ हो जाए। धन्यवाद। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Sadhu, sadhu.